जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है आप सभी के लिए। जितने भी student jharkhand polytechnic entrance exam दिए थे और उनका रिज़ल्ट आ गया था और वह सभी स्टूडेंट काउंसलिंग प्रक्रिया के लिए इंतज़ार कर रहे थे कि सर काउंसलिंग जो है कब से स्टार्ट होगा। दोस्तों आज आप सभी का नोटिफिकेशन jcec के वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। आप सभी कैसे डाउनलोड करेंगे काउंसलिंग, आप सभी कैसे फॉर्म फिलअप करेंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाला है, कितना आप सभी का पैसा लगने वाला है, सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। सबसे पहले आप सभी को एक चीज़ बता दें, झारखंड पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्ज़ाम 2023 का काउंसलिंग जो प्रक्रिया है वो 8 जून से स्टार्ट होने वाला है। आज जो है वो 6 जून है, 8 जून यानी परसों से आप सभी का jharkhand polytechnic entrance exam PECE का जो है काउंसलिंग प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, वही बात किया जाए लास्ट डेट का, तो लास्ट डेट आप सभी का 16 जून रहने वाला है। 8 जून से आप सभी का स्टार्ट होगा, 16 जून तक आप सभी का रहने वाला है। अभी आप सभी को मैं जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी पर भी बात करूंगा। सबसे पहले आप सभी का यह नोटिफिकेशन में क्या-क्या चीज़ें दिया गया है वो पहले आप सभी को मैं बता दूं, ठीक है। उसके बाद आप सभी मान लीजिए काउंसलिंग में बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं उनका बी सी वन होता है तो बी सी टू कर लेते हैं, बी सी टू होता है तो बी सी वन कर लेते हैं, वो बाय मिस्टेक वो अपना कर लेते हैं। तो आप सभी को पेमेंट में या रजिस्ट्रेशन में या सिग्नेचर में या फ़ोटो में किसी भी प्रकार से आप सभी का गलती हो जाता है या पेमेंट फंस जाता है तो आप सभी का एक समय दिया जाएगा 2 दिन के लिए। 16 तारीख तक आप सभी का जो है 16 जून तक आप सभी का फॉर्म फिलअप होगा रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग का। उसके बाद आप सभी का 17 और 18 या 2 दिन जो है आप सभी का जो है करेक्शन का आप सभी को ऑप्शन दिया जाएगा, एडिक्शन का ऑप्शन दिया जाएगा कि आप सभी जो लोग जिनका कुछ भी गलती हुआ हो काउंसलिंग में वो काउंसलिंग को सुधार सकते हैं। उसके बाद आप सभी का date of publication of seat allotment list. दोस्तों एक चीज़ आप सभी को बता दें, लगातार झारखंड पॉलिटेक्निक में अलॉटमेंट जो होता था, आप सभी को एक चीज़ बता दें, राउंड जो होता है झारखंड पॉलिटेक्निक में काउंसलिंग राउंड जो होता है वो 3 राउंड से होता है। एक राउंड में बहुत सारे स्टूडेंट को मिलेगा, जितने राउंड स्टूडेंट छूट जाएंगे उसको सेकेंड राउंड में मिलेगा, उसके बाद जितना स्टूडेंट छूट जाएगा उसको थर्ड राउंड में मिलेगा। 3 राउंड में जो है आप सभी का गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज मिलता था, तो उसका जो है नोटिफिकेशन डेट या सभी चीज़ें नहीं बताया जाता था। लेकिन इस बार जो है वो साफ-साफ मेंशन कर दिया गया है, फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग कब तक होगा, कब तक आप सभी का अलॉटमेंट जारी किया जाएगा, सेकेंड राउंड का कब तक होगा, कब तक जारी किया जाएगा, थर्ड राउंड का सीट अलॉटमेंट कब तक जारी किया जाएगा, यह सभी चीज़ें बता दिया गया है, ठीक है।
बात किया जाए, जैसे ही आप सभी लोग 8 जून से लेकर 16 जून के बीच में फॉर्म फिलअप करेंगे, उसके बाद आप सभी का पहला जो अलॉटमेंट लेटर आएगा वो 23 जून को आ जाएगा। ओवरऑल बात किया जाए तो 18 जून तक तो आप सभी का करेक्शन है, तो मतलब पाँच दिन के अंदर में ही आप सभी का पहला जो अलॉटमेंट लेटर है वो आ जाएगा। अलॉटमेंट लेटर क्या होता है, एक चीज़ आप सभी को बता दें, जैसे ही आप सभी का सी एम एल रैंक जो होता है, जैसे ही आप सभी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, सी अपना रैंक अपलोड करेंगे, रिजल्ट अपलोड करेंगे, तो उसके निर्धारित जो है आप सभी को सीट अलॉट होगा। सीट अलॉट मान लीजिए आप निरसा में अप्लाई किए हुए हैं, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक निरसा, धनबाद, आदित्यपुर में, तो यह जो सीट अलॉटमेंट होगा ना, कोई एक कॉलेज में आपका होगा। आप तो 10 कॉलेज 15 कॉलेज को फिलअप किए होंगे, लेकिन आपको कौन सा कॉलेज आपके सी एम एल रैंक के आधार पर मिलना चाहिए वो जो है एक जो है सीट अलॉटमेंट में पता चलेगा। वो कब पता चलेगा? पहला राउंड में दो हज़ार तेईस, तेईस तारीख को छठा महीना 2023 में आप सभी का, मतलब 23 जून को आप सभी का होगा। यह जो है जैसे ही आप सभी का हो जाएगा तो आप सभी जो है आप सभी एडमिशन के लिए जा सकते हैं। आप सभी 24 तारीख को, 25 तारीख को, 26 तारीख को, ओवरऑल बात किया जाए तो 1 अगस्त तक आप सभी एडमिशन ले सकते हैं। वही बात किया जाए सेकेंड राउंड का काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगा, तो सेकेंड राउंड का काउंसलिंग जो है वह 6 अगस्त से स्टार्ट होगा। 6 अगस्त से आप सभी का सेकेंड राउंड का काउंसलिंग स्टार्ट होगा और आप सभी का 7 अगस्त तक, यूँ कहें कि आप सभी का 14 अगस्त तक आप सभी का लास्ट डेट रहेगा काउंसलिंग का। फिर से आप सभी काउंसलिंग कर सकते हैं। काउंसलिंग करने के बाद वहाँ पर भी आप सभी को गलती अगर सेकेंड राउंड में भी किए हैं तो आप सभी को 2 दिन वहाँ पर आप सभी को टाइम दिया जाएगा, 14 तारीख और 15 तारीख तक। उसके बाद आप सभी का फिर 21 अगस्त को जो है आप सभी का सेकेंड अलॉटमेंट आ जाएगा कि कौन सा कॉलेज में आपको जो है एडमिशन मिला है। सेकेंड राउंड का काउंसलिंग जो है अलॉटमेंट आ जाएगा आप सभी का 21 तारीख को। फिर से आप एडमिशन करवाना स्टार्ट कर सकते हैं 22 तारीख से लेकर 31 अगस्त तक। उसके बाद लास्ट जो है राउंड जो है काउंसलिंग का वो आप सभी का कब से स्टार्ट होगा, तो वो पाँचवा महीना में आप सभी को मतलब जून में स्टार्ट होगा, जुलाई सॉरी वहाँ पर जो हमने अगस्त बोला है वो जुलाई होगा और थर्ड राउंड जो है वो अगस्त में स्टार्ट होगा। 5 अगस्त से स्टार्ट आप सभी का हो जाएगा और आप सभी का 12 अगस्त तक चलेगा, ठीक है। उसके बाद आप सभी का सेकेंड राउंड का अलॉटमेंट जो है वो 21 अगस्त तक आप सभी का आ जाएगा और आप सभी एडमिशन। यहाँ पर आप सभी को बताएं काउंसलिंग प्रक्रिया जो है वो जून, जुलाई और अगस्त यह 3 महीना आप सभी का चलने वाला है। जुलाई चल रहा है, जुलाई सॉरी जून चल रहा है, जुलाई और अगस्त जो है यह 3 महीना आप सभी का एडमिशन प्रोसेस में चलेगा। उसके बाद आप सभी का सितंबर से अक्टूबर से आप सभी का जो है क्लास भी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। एक चीज़ और आप सभी को बता दें, यहाँ पर आप सभी को पैसा कितना लगेगा काउंसलिंग प्रक्रिया में पार्टिसिपेट करने के लिए, काउंसलिंग में भाग लेने के लिए आप सभी को पैसा कितना लगेगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से है या बी सी वन से या बी सी टू से है तो आप सभी को चार सौ रुपया लगने वाला है। वही बात किया जाए कि अगर आप एस सी, एस टी या गर्ल्स हैं या आप हैंडीकैपेड हैं तो आप सभी को अढ़ाई सौ रुपया लगने वाला है। टोटल आप सभी को समझ में आ गया होगा कि क्या मैं बताना चाह रहा हूँ। और एक चीज़ और बता दें, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं वो एक चीज़ बताते हैं कि सर मेरा जनरल कैटेगरी है, क्या मुझे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होगा या नहीं। दोस्तों पिछले वीडियो में भी आप सभी को हमने बताया था कि काउंसलिंग में हर एक स्टूडेंट को पार्टिसिपेट करना है। काउंसलिंग मतलब चयनित प्रक्रिया, चयनित प्रक्रिया से ही आपको पता चलेगा कि कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन मिलना चाहिए, आपके सी एम एल रैंक के आधार पर कौन से ब्रांच में आपको मिलना चाहिए। यह सभी चीज़ें काउंसलिंग में ही आप सभी का पता चलेगा। अगर आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, डेढ़ सौ में डेढ़ सौ नंबर क्यों ना लाए हो, डेढ़ सौ में एक सौ नंबर क्यों ना लाए हो, आपका एडमिशन मिलना नामुमकिन है। तो इसलिए आप सभी स्टूडेंट, जितने स्टूडेंट हैं jharkhand polytechnic entrance exam form fill up किए हैं, वह सभी स्टूडेंट को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है। General, E W S, B C one, B C two को चार सौ रुपया लगेगा। अगर आप गर्ल्स से हैं, general, E W S, B C one, B C two से, फिर भी आप सभी को अढ़ाई सौ रुपया लगेगा। अगर आप S C, S T category से हैं, अगर बॉयज़ हैं तो आप सभी को अढ़ाई सौ लगेगा। फीमेल कैटेगरी से है, हैंडीकैपेड से है तो आप सभी को अढ़ाई सौ रुपया चार्ज लगने वाला है काउंसलिंग में। काउंसलिंग कब से आप सभी का स्टार्ट होने वाला है, तो आप सभी का आठ जून से स्टार्ट होगा और आप सभी का अगस्त तक चलने वाला है। ठीक है, आठ जून से स्टार्ट होगा और अगस्त तक आप सभी का काउंसलिंग स्टार्ट होने वाला है, चलते रहेगा। आई होप कि आप सभी को काउंसलिंग नोटिस में क्या-क्या लिखा गया है वो सारी चीज़ें आप सभी को समझ में आ गया होगा। फिर मिलते हैं, किसी भी प्रकार का अभी भी त्रुटि है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।